दोस्तों, जब आपकी हाइट अच्छी खासी होती है तो आपकी पर्सनैलिटी एक अलग लेवल पर होती है। एक शोध के अनुसार पता चला है कि जब आपकी हाइट अच्छी होती है तो औरों के मुकाबले आपका कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास ज्यादा होता है। जब आप किसी ज्यादा हाइट वाले इंसान को देखते हैं तो आपके मन में कभी ना कभी आता होगा कि यार काश ऐसी हाइट मेरी भी होती, क्योंकि वो इंसान सबसे अलग और अट्रैक्टिव यानी आकर्षित नजर आता है। आज अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देख लिया तो समझ लो आपकी हाइट बढ़ाने से कोई नहीं रोक सकता। बहुत सारे लोग सोचते हैं और सुनते हैं कि आपकी हाइट 18 से 20 साल के बाद नहीं बढ़ती, तो मैं आपको बता दूं कि यह बात पूरी तरह सही नहीं है, बल्कि आपके शरीर की सबसे अच्छी खास बात यही है कि जैसे चाहे वैसे आप इस अपने शरीर को कर सकते हैं। आप अपने शरीर में जैसे चाहे वैसे चेंजेस यानी बदलाव ला सकते हैं। अब बात आती है कि हाइट कैसे बढ़ाए। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, लेकिन लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर आज आपने इस वीडियो को एंड तक देख लिया तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप 20 साल से नीचे हैं तो आपकी सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इससे बेस्ट वीडियो कहीं नहीं मिलेगा कि आपकी हाइट अब बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर आपकी जो उम्र है वो 21 से 28 साल तक है तो आप अपनी हाइट काफी हद तक बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे लोग इस चीज को मानते हैं कि जो हाइट होती है वो जेनेटिक होती है, लेकिन यह बात सच भी है। ये इतनी बात पूरी तरह से सच नहीं है। यह आपके जेनेटिक पर डिपेंड करता है कि आपके माँ-बाप की हाइट कितनी है। जब आपके माँ-बाप की हाइट छोटी होती तो आप सोचते हैं कि आपकी हाइट बड़ी नहीं होगी, लेकिन बहुत बार क्या होता है, जब आपके पेरेंट्स की जो हाइट होती है वो छोटी होती है, लेकिन आपकी हाइट बहुत ज्यादा होती है। और ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। मेरे पेरेंट्स की हाइट मेरे से बहुत ज्यादा कम है और नॉर्मली ऐसा होता है कि आजकल क्या होता है, जितने पेरेंट्स जितने हाइट होती है उससे ज्यादा उनकी संतान की हाइट होती है। लेकिन मैं आज आपको ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनके जरिए अगर आपने इनको अपना लिए तो आपकी हाइट बढ़ाने से कोई नहीं रोक सकता, चाहे आपकी उम्र कितनी भी हो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बैड हैबिट्स के बारे में, यानी गंदी आदतें जो आपकी डेली लाइफ में गंदी आदतें होती हैं। जो आपका पोस्चर होता है, बैठने से लेकर उठने से लेकर चलने तक, आपको मैं बताता हूं बहुत सारे लोग कैसे चलते हैं, अपने पोस्चर को बेकार कर लेते हैं। उनकी बैड हैबिट होती है कि वो झुक के चलते हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि आपकी हाइट इससे रुक सकती है। देखो, बहुत सारे लोगों की ऐसे चलने की आदत होती है, वो झुक के आगे से चलते हैं, लेकिन अगर आप सीधा चलें तो ये आपकी स्पाइनल कॉर्ड पर बहुत ज्यादा प्रभाव डालती है। जब आप टेढ़े चलते हैं जब आप इस तरह से झुके चलते हैं तो आपकी स्पाइनल कॉर्ड पर बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ता है, जिससे आपकी हाइट रुकने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं। तो सबसे पहले अपने पोस्चर को सुधार ले। याद रहे कि जब आप चलते हैं तो आप अपने सीने को आगे रखकर अपने पोस्चर को सीधा करके चलें। ये आपकी स्पाइनल कॉर्ड पर बिल्कुल प्रभाव नहीं डालेगा, जिससे आपकी हाइट बढ़ने के चांस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। और याद रहे कि आप जब बैठते हैं तो सीधे बैठे और यहाँ पर सोने से मतलब भी है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, टेढ़े मेढ़े सो जाते हैं। तो आपको याद रहे कि आपके सोने से यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रभाव डालती है आपकी हाइट पर। और आपको याद होगा, आपको एक साइंटिफिक प्रूफ भी है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने बात भी सुनी होगी, आपकी स्लीपिंग, आप कितना सोते हैं, ये सबसे ज्यादा प्रभाव डालते हैं। बहुत सारे लोग बहुत कम सोते हैं, बहुत सारे लोग ज्यादा सोते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं, आपकी हाइट के लिए सबसे अच्छी चीज है सात से आठ घंटे नेसेसरी है कि आप डेली सोएं या आपकी जरूरत है। अगर आपकी हाइट आपको अच्छी खासी बढ़ानी है तो आपको सात से आठ घंटे सोना ही होगा, क्योंकि जब आप सोते हैं तो एच जी एच यानी human growth hormone pituitary gland से रिलीज होता है। जब आप सोते हैं सात से आठ घंटे तो आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि सक्रिय हो जाती है, यानी कि एक्टिव हो जाती है। जब आपकी ये एक्टिव हो जाती है तो H G H hormone growth होने के बहुत ज्यादा चांस बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में आपको सात से आठ घंटे नींद लेनी ही होगी, जिससे आपकी हाइट काफी अच्छी खासी हो जाएगी। यह तभी रिलीज होता है जब आप सोते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको कम से कम सात या आठ घंटे जरूर सोना है। अब बात कर लेते हैं एक्यूप्रेशर की। बहुत सारे लोग एक्यूप्रेशर के बारे में बात करते हैं, तो आपको बता दूं, एक्यूप्रेशर जो आपके अंगूठे के ऊपर की ओर होता है, जो आपके हाथ के अंगूठे के ऊपर की ओर होता है, तो यहाँ पे आपको एक्यूप्रेशर यहाँ पे आपको प्रेस करना है। इससे आपका हार्मोन्स ग्रोथ होता है और शोध के अनुसार पता चला है यह एक्यूप्रेशर बहुत काम का है, इससे आपकी हाइट बढ़ने के चांस और भी ज्यादा हो जाते हैं। तो अब तीसरी बात करते हैं आपकी एक्सरसाइज के बारे में। एक्सरसाइज बहुत सारी होती है जिनको हाइट बढ़ाने में काफी मदद करती है। सबसे पहली आती है पुलअप्स। देखो, पुलअप्स एक्सरसाइज है जिससे आप अपनी हाइट काफी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। इससे आपकी स्पाइनल कॉर्ड यानी रीढ़ की हड्डी पूरी स्ट्रेस हो जाती है और यह बहुत ज्यादा प्रभाव डालती है। जब आप ये पुलअप्स कर हैं तो यह आपकी पूरी बॉडी को एक्टिव करता है, यानी बॉडी का हर पार्ट इससे पूरा एक्टिव हो जाता है, हर बॉडी पार्ट की एक्सरसाइज हो जाती है। तो जब आप पुलअप्स करते हैं तो आपकी पूरी बॉडी एक्टिव होने से आपकी हाइट ग्रोथ होने के बहुत ज्यादा चांस हो जाते हैं। तो याद रहे कि डेली बेसिस पे आपको डेली बेसिस पे कम से कम पंद्रह से बीस से आपको पुलअप्स लगाने होंगे। अब मुझे पता है आपने कभी अगर पुलअप्स नहीं लगाए तो सबसे पहले आपको दिक्कत आ सकती है। शुरू में आप दो लगा ले, तीन लगा ले, लेकिन धीरे धीरे अगर आप बढ़ाएंगे तो आप इसे काफी ज्यादा कर सकते हैं और ये आपकी बॉडी को एक्टिव करने और मसल्स बिल्ड करने में भी काफी मदद होती है, क्योंकि इससे आपकी पूरी बॉडी एक्टिव हो जाती है। अब दूसरी एक्सरसाइज के बाद बारे में।
बात करें तो हैंगिंग, हैंगिंग सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। आप हैंगिंग कर सकते हैं। जब आप हैंगिंग करते हैं तो आपकी बॉडी एकदम स्ट्रेस हो जाती है, हर एक पार्ट स्ट्रेस हो जाता है। इससे क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण आपके बॉडी पर एकदम उल्टा इफेक्ट डालता है, यानी अपोजिट। आप जब लटकते हैं तो आपकी बॉडी सीधी हो जाती है। ऐसे हाइट बढ़ने के चांस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। अब यहाँ पे हाइट बढ़ने के लिए आपको कितनी देर तक लटकना होगा तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी देर तक लटक सकते हैं। देखो, जब शुरू में आप लटकेंगे तो आप एक मिनट से कम ही लटकेंगे, उसके बाद में दो मिनट, तीन मिनट ऐसे आप बढ़ा सकते हैं। आप जितने ज्यादा समय तक आप इस पर हैंगिंग करेंगे तो आपकी हाइट बढ़ने के उतने ही ज्यादा चांस होंगे। याद रहे कि जब आप हैंगिंग कर रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा लटकने की कोशिश करें। अब आप इसको एक दिन में नहीं बढ़ा सकते, आप इसे डेली बेसिस पे एक्सरसाइज करेंगे तो इससे हाइट अपने आप बढ़ने लगेगी। अब बात आती है वेट की। बहुत सारे लोगों का वेट ज्यादा होता है तो उनके हाइट बढ़ने के चांस बहुत कम हो जाते हैं और यह बात बिल्कुल सच है। तो सबसे पहले आपको अपना वेट कम करना होगा। आप वेट कम करने की एक्सरसाइज कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि आप रनिंग कर सकते हैं। रनिंग में आपकी हाइट बढ़ने के चांस भी होते हैं और आपका वेट भी कम हो जाता है। रनिंग एक सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है जो आपकी पूरी बॉडी को एकदम एक्टिव कर देती है, तो आप रनिंग जरूर करें। और जो हाइट बढ़ने की सबसे अच्छी एक्सरसाइज मानी जाती है वो है जंप रोप। आप जंप रोप भी कर सकते हैं। इसमें आपकी पूरी बॉडी एक्टिव होती है जिससे आपकी हाइट अच्छी खासी बढ़ सकती है। अब बात हो गई इन चीजों के बारे में। अब हम बात करते हैं फूड यानी खाने के बारे में कि आपके शरीर के अंदर क्या जाना चाहिए। तो body banane ke liye सबसे जरूरी चीज होती है प्रोटीन और मिनरल। अब ये कहाँ से ले सकते हैं? जब प्रोटीन की बात आती है तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप यहाँ पे मिल्क ले सकते हैं, सोयाबीन ले सकते हैं और यहाँ पे चने भी ले सकते हैं। इनमें सबसे ज्यादा प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो ये दोनों ले सकते हैं, आप एक भी ले सकते हैं। इनमें सबसे ज्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है। और जब आप मिनरल्स की बात करें तो सबसे ज्यादा मिनरल्स, मिनरल्स यानी iron, magnesium, calcium, copper, phosphorus, zinc, ये सब सबसे ज्यादा पाए जाते हैं फ्रूट्स, एप्पल में, एप्पल और बनाना में और ग्रीन वेजिटेबल, इन सब में सबसे ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। अगर आप ये सब लेते हैं अच्छी मात्रा में तो आपकी हाइट बढ़ने के बहुत ज्यादा चांस हो जाते हैं। तो मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आप अपनी हाइट बढ़ा सकते हैं। अगर आप इन चीज़ों को डेली बेसिस पे फॉलो करते हैं तो आपकी हाइट बहुत जल्द बढ़ जाएगी। और अगर आप इन चीज़ों को छोड़ना चाहते हैं तो एक अच्छी खासी हाइट होने के बाद में आप इन चीज़ों को छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर अभी आपको बहुत सारी हाइट बढ़ानी है, बहुत ज्यादा, तो आप इनको आधे से एक घंटे इन एक्सरसाइज को जरूर करें ताकि आपकी हाइट जल्द से जल्द बढ़ सके।
दोस्तों, किसी की हाइट तेजी से नहीं बढ़ पा रही है तो लास्ट की यह वीडियो क्लिप जरूर देखें।
दोस्तों, किसी भी व्यक्ति की हाइट बढ़ाने के लिए कई कारण जिम्मेदार होते हैं। इसमें आनुवंशिकता की बात करें तो इसकी भूमिका 60 से 80% होती है, अर्थात माता-पिता की जितनी लंबाई अर्थात हाइट होगी उतनी ही बच्चों की होगी। इसके साथ ही सही पोषक तत्वों की कमी, एक्सरसाइज न करना, वातावरण और हार्मोन्स जैसे कारण भी हाइट बढ़ने पर इफेक्ट डालते हैं। एक्सपर्ट के अनुसार हाइट एक वर्ष से लेकर किशोर अवस्था तक प्रतिवर्ष 2 इंच तक बढ़ती है और फिर किशोर अवस्था के बाद हमारी हाइट प्रतिवर्ष 4 इंच तक बढ़ती है और एक निश्चित उम्र तक हमारी हाइट बढ़ती है और फिर बढ़ना बंद हो जाती है। लेकिन कुछ लोगों की हाइट किशोरावस्था तक प्रतिवर्ष न तो 2 इंच तक बढ़ती है और किशोरावस्था के बाद प्रतिवर्ष जो 4 इंच बढ़ती है वह भी उतनी तेजी से नहीं बढ़ पाती है। तो हाइट हिट ऑन को इसी बात को ध्यान में रखकर बनाया गया है। इसमें ऐसे पोषक तत्वों को मिलाया गया है जो हमारी हाइट तेजी से बढ़ाने के लिए हमारे लिए दो तरह से कार्य करता है। पहला, यह हमारे शरीर में तेजी से ग्रोथ हार्मोन्स को बढ़ाता है, जिससे हमारी हाइट तेजी से बढ़ती है, क्योंकि शरीर में ग्रोथ हार्मोन्स कम होने पर शरीर का विकास नहीं हो पाता है या रुक जाता है, तो यह हमारे ग्रोथ हार्मोन्स को बढ़ाता है। दूसरा, यह हमारी हड्डियों का तेजी से विकास करता है, उनको मजबूत करता है, वह हड्डियों का निर्माण करता है और हड्डियों का निर्माण वह हड्डियां तेजी से बढ़ेगी तो हाइट भी तेजी से बढ़ेगी।
दोस्तों, जिन लोगों की लंबाई बढ़ना बिल्कुल रुक गई है तो यह आयुर्वेदिक दवा उनकी लंबाई गारंटेड बढ़ाएगी। डिटेल वीडियो के लिए इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। ऑर्डर के लिए व्हाट्सएप पर अपना नाम, पता और पिन कोड सेंड करें।